Quaint का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Quaint का इस्तेमाल adjective के रूप में किया जाता है और इसका अर्थ होता है सूक्ष्म, अनूठा, विचित्र, स्वच्छ, अजीब, विलक्षण, अनोखा, सुथरा, ठीक, पुराने ढंग का या निराला। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि इस विचित्र प्रथा को फिर से जीवित किया जाना चाहिए तो आप कहेंगे this quaint custom should be revived. This quaint custom should be revived. या अगर आप ये कहना चाहें कि वे अभी भी कुछ विचित्र पुराने रीति रिवाजों को निभाते हैं तो आप कहेंगे they still keep some quaint old customs. They still keep some quaint old customs. या अगर आप ये कहना चाहें कि दादी एक विचित्र पुरानी कुटिया में रहती हैं तो आप कहेंगे grandma lives in a quaint old cottage. Grandma lives in a quaint old cottage. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।